कैबिनेट बैठक में सीम शिर्वासिंग चोहान ने बड़ा एलान किया है राम नवमी को बड़े स्थर पर मनाई जाने का उन्होंने संकल्प लिया है चित्रकुट और ओच्छा में राम नवमी के कारेकरम किये जाएंगे और सभी प्रमुख राम मंदिरों में उत्सा से आसियत भी बताई गई है कैबिनेट में उद्ध्यम क्रांती योजना का प्रेजंटेशन भी हुआ कि मेरे सायोगी शबीर आमद भौपाल से हमारे साथ लाइव जुड़ गए हैं शबीर शिवराज कैबिनेट की बैठक शुरू हो चुकिए क्या कुछ अपडेट है बैठक से इस समय कि देखे सीम शिवराज सिंग चौहान की कैबिनेट की बैठक शुरू हो चुकी है और बैठक से पहले मुकमंतरी शिवराज सिंग चौहान ने अपनी कैबिनेट को संभोदित कराय और तमाम चीजों के बारे में बताया जिस तरीके से कल बड़ा कारेकरम किया गय पंदरा साल के कारिकाल के बारें बताया कि उसने क्या कुछ योजनाएं चलाई किस तरीके से जनता को फाइदा पुचाया और किस तरीके से उनकी योजनाओं को दूसरे राज्य अपना रहें इसके आलावा एक फैसला और लिया गया है सिएम शिवरासिंग चौहान ने अपनी कैबिनेट के तमाम मंत्री को बताया है कि संस्कृती विबाग की तरफ से यानि सरकार राम नावमी पर तमाम जितने भी राम मंदिरें वहाँ पर बड़ा कारेकरम किया जाएगा और खासका राम राजा की नगरी ओर्चा में एक कारेकरम करने जा रही है सरकार यानि अब यह कह सकते हैं एक तरफ मद्वरदेश की कॉंग्रेस पार्टी भी राम नावमी पर हनुमान जेनती पर बड़ा कारेंकरम कर रही है तो सरकार भी अब बड़ा आयोजन करने जा रही है और उसकी जानकारी मुकमंत्री दिया जाएगा उनको आत निर्बर बनाने के लिए उनको विपार के लिए दिखाए गया तो क्या कुछ इसकी खासियत बताई जा रही है देखिए मुकमंत्री उद्गम क्रांती योजना के बारे में आपको बताएं तो मदवर्दे सरकार का लक्ष यह है कि करीब एक लाक युवाओं को रोजगार से लगाया जाए युवाओं को रोजगार को और तमाम जितने भी केबिनेट के मंत्रियों उनको बतानी कि यह कोशिश की गई है कि कितनी वड़ी योजना हैं क्यूंकि मदप्रदेश की बात करें या फिर देश की बात करें युवाओं को रोजगार को लेकर काफी प्रियास किये जा रहे हैं और एक के बाद एक सरकार की के तरब से भी कदम उठाए जा रहे तो केबिनेट के मंत्रियों को यह जानकारी दी गई है कि आपको अपने इलाके में जाना है आपके प्रबार वाले इलाके में आगे भी आपसे खबरों पर हम लगतार अपडेट लेते रहेंगे वे रहे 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 हैं